In this question number four एक करंट है जो कि एक वायर में फ्लो कर रही है, आई बराबर I naught plus alpha T. ये एक वेरिएबल करंट है। इसका इस बात से पता चलता है जो आई है वो फंक्शन ऑफ टी दिया हुआ है, मतलब आई की वैल्यू, करंट की वैल्यू समय के साथ बदल रही है, इसलिए वेरिएबल करंट है। अच्छा, सवाल में आई नॉट जो इनिशियल करंट है और अल्फ़ा जो बताता है कि कितनी तेज़ी से करंट बदल रहा है, वो दोनों की वैल्यू दी हुई है। आई नॉट दस एम्पियर है, अल्फ़ा फोर एम्पियर पर सेकेंड है। इसका मतलब कि हर एक सेकेंड में फोर एम्पियर करंट बढ़ रही है। हमें पता लगाना है इसमें, अब हमें पता लगाना है कि वायर के cross-section के थ्रू दस सेकेंड में टोटल कितना चार्ज फ्लो किया, इसको हमें पता लगाना। जैसा कि आप देख रहे हैं जो आई है वेरिएबल करंट, आई बराबर I naught plus alpha T, alpha T, ये एक वेरिएबल करंट है, एक, क्योंकि इसमें टी इन्वॉल्व है, इस इक्वेशन में टी इन्वॉल्व है, it involves T. Variable current का मतलब होता है करंट कभी फास्ट चलेगी कभी स्लो चलेगी। स्लो फास्ट मतलब अमाउंट ऑफ चार्ज जो पास करता है पर यूनिट टाइम, वो ज़्यादा अमाउंट पास करेगा चार्ज का किसी cross-section के थ्रू तो वो ज़्यादा करंट रहेगी, और कभी कम फ्लो करेगा चार्ज किसी cross-section से तो कम करंट रहेगी। तो ये वेरिएबल करंट है। अच्छा, सवाल में आई नॉट की वैल्यू टेन एम्पियर एंड अल्फ़ा की वैल्यू फोर एम्पियर पर सेकेंड जैसा कि दिया हुआ है। ठीक है, जैसा कि हमें पता है कि जो करंट आई होती है वो D Q by D T, rate of change of current होता है, तो इसलिए डी क्यू बराबर ट्रांसपोज किए D Q equal to I D T हो गया। आई यहाँ पे इस इक्वेशन में कांस्टेंट भी हो सकती है और वेरिएबल दोनों हो सकती है। ठीक है, दोनों हो सकती है, ये इक्वेशन दोनों के लिए अप्लाई करता है। यहाँ, यहाँ पे जो डी क्यू है, समझने की बात है, डी क्यू एक छोटा वेरी इन्फाइनाइटिज्मली स्मॉल, बहुत छोटा, जिसको जो जीरो के पास कर सकते हैं, जीरो नहीं है लेकिन जीरो के पास है, बहुत छोटा चार्ज है जो कि बहुत छोटे टाइम डी टी टाइम में पार करता है किसी cross-section को। ठीक है, तो हमें दस सेकेंड में अगर टोटल चार्ज निकालना है कि कितना पास हुआ, तो हमें इस इक्वेशन को जो डी क्यू बराबर आई डी टी इक्वेशन है, इस इक्वेशन को इंटीग्रेट करना होगा, इंटीग्रेट करके निकालना पड़ेगा। देखिए हम कैसे करते हैं।
We have to integrate. So Q बराबर इंटीग्रेशन ऑफ डी क्यू और डी क्यू की वैल्यू आई डी टी रखेंगे। ये जो इक्वेशन है integration of I D T, इसमें आई वेरिएबल और कांस्टेंट दोनों हो सकता है। जैसा भी एक्सप्रेशन रहेगा वैसा पुट करें, कांस्टेंट रहेगा तो कांस्टेंट लिख देंगे। तो आई की वैल्यू हमने I naught plus alpha T लिख दिया और लिमिट लिया जीरो से टेन, क्योंकि हमें टोटल चार्ज जीरो से दस सेकेंड के इंटरवल में निकालना कि कितना चार्ज पास हुआ। तो इनका इंटीग्रेशन जो आई नॉट कांस्टेंट है तो आई नॉट का हो जाएगा I naught into T plus alpha, और जो टी है उसका इंटीग्रेशन होगा T square by two, limit zero से टेन लिया तो इसका इंटीग्रेशन कर हो गया है। अब upper limit lower limit value रख के इसको इसकी वैल्यू निकाल लेंगे जीरो से दस, तो वैल्यू पुट करने पे अल्फ़ा और ए आई नॉट के वैल्यू पुट किया, टी के वैल्यू दस है, ten into T plus two ten square minus lower limit रख के वैल्यू निकालेंगे ten into zero plus two into zero square. ठीक है भाई, इसको सॉल्व करेंगे तो ये तीन सौ कूलाम आएगा। सवाल नंबर छः में एक वायर दिया हुआ है जिसकी लंबाई एक मीटर है और रेडियस जो है पॉइंट वन एम एम है और इस वायर का Resistance हंड्रेड ओम है। हमें पता लगाना है कि इस वायर के मटेरियल की resistivity क्या होगी। जैसा कि गिवन है कि लेंथ वन मीटर हो गया, ठीक है, आर रेडियस पॉइंट वन एम एम है, इसको मीटर में बदलना होगा क्योंकि millimetre is not the proper unit M के सिस्टम में, तो हमारे जो प्रॉपर सिस्टम है उसमें कन्वर्ट करना होगा। तो पॉइंट वन एम एम जो होगा point ten to power minus four metre हो गया। अब हम इस डाटा से उसका cross-section एरिया निकालेंगे, क्योंकि जो वायर है वो सिलेंड्रिकल शेप का होता है तो उसका cross-section एरिया होगा पाई आर स्क्वायर. तो उसकी वैल्यू रखते हैं पाई इंटू आर की value ten to power minus four metre है होल स्क्वायर। तो इसको सॉल्व किया तो ten to power minus eight, ten to power minus four का whole square, ten to power minus eight pi और यूनिट मीटर स्क्वायर है। चूँकि रेडियस सौ ओम है, दिया हुआ है भाई सवाल में, और हमारे पास फार्मूला है।
आर बराबर रो एल बाई ए। इसी फार्मूला का यूज़ करके हम इसकी resistivity निकालेंगे। resistivity को हमने सब्जेक्ट बनाया, रो बराबर आर ए बाई एल। अब सारी वैल्यू आर ए एल सब दिए हुए हैं, हम इसी इक्वेशन में, इसी इक्वेशन में रख देंगे। Resistance 100 ओम है, cross-section area ten to power minus eight pi है, लेंथ 1 मीटर है, तो सॉल्व किया ten to power minus six pi, और जो यूनिट है resistivity की वो ओम मीटर है। Thank you. Question number 10 में हम लोग को एक वायर दिया है जो कि जिसका cross-section एरिया सेम नहीं है। इनिशियल शुरुआत में इसका जो रेडियस है वो ए है और दूसरे एंड पे इसका रेडियस बी है। वायर की लंबाई एल दिया हुआ है और इसकी resistivity रो दिया हुआ है, और इसमें एक कंडीशन दिया है कि जो रेडियस में, अ, जो डिफरेंस है रेडियस का वो उसकी लेंथ के कंपेयर में बहुत छोटा है, और इस वायर का हमें Resistance निकालना है, टोटल Resistance. ठीक है, और इसका Resistance निकालते वक्त एक बात का ख्याल रखना है कि करंट ए वाले जो रेडियस है उधर से जाएगी और बी वाले cross-section से करंट निकलेगी। क्योंकि हमें पता है कि किसी भी कंडक्टर का जो Resistance होता है वो इस बात पर डिपेंड होता है कि वो करंट किस दिशा में उसमें फ्लो हो रही है। मतलब, अ, दिशा से मतलब जैसे ए से गई बी से निकली या बी से गई ए से निकली, उन दोनों दिशाओं में तो सेम रहेगी, लेकिन अगर मान लीजिए लेंथ के परपेंडिकुलर गई तो Resistance बदल जाएगा। तो ये, ये बात का ख्याल रखना है। ठीक है, अब जैसा कि इस डायग्राम में आप देख रहे हैं, इस वायर को हमने रेड लाइन से कई पोर्शन में इसको हमने इसको क्रॉस मेंटली तौर पर काटा है और दिखाया है कि चाहे भले ही इसका cross-section बढ़ रहा हो राइट दिशा में, लेकिन करंट सब में सेम जाएगी। आल पोर्शन जो है ये कई छोटे-छोटे पोर्शन हैं और सब में करंट सेम जा रही है। हर पोर्शन एक दूसरे से सटे हुए हैं और सबके थ्रू करंट जाएगी, इसलिए हर पोर्शन जो होगा छोटा-छोटा पार्ट उसको सीरीज़ में कनेक्टेड माना जाएगा। ठीक है, और सबके थ्रू सीरीज़ में जाए, मान पता ही है कि सारे अगर कई रजिस्टर सीरीज़ में है तो सब में करंट सेम होती है। तो इसमें जितना पोर्शन है जो सटे हुए हैं जिनके थ्रू करंट पास कर रही है, सारे पोर्शन सीरीज़ में हैं। तो किसी एक पोर्शन का हम अभी Resistance निकालेंगे और फिर सीरीज़ कॉम्बिनेशन करके उसको जोड़ेंगे ताकि पूरे कंडक्टर का Resistance निकल सके। जैसे हमने लिखा है the whole conductor can be viewed as a group of side by side disc. Actually इसको इतना पतला काटेंगे तो डिस्क में शेप में आ जाएगा, जिसकी लंबाई जो होगी वो उसकी थिकनेस होगी और जो cross-section होगा वो उस डिस्क का रेडियस का रेडियस लेके पाई आर स्क्वायर करेंगे।
तो इसमें जैसे लिखा है कि एक Resistance, एक जो डिस्क है जिसको आप एलिमेंट कर सकते हैं, उसका अगर Resistance डी आर है तो इंटीग्रेट करके हम लोग को आर बराबर इंटीग्रेशन ऑफ डी आर पूरा Resistance निकालेंगे। अब आगे देखिए इस डायग्राम में हमने ये एक थीटा बनाया हुआ है जो बताया गया उसका रेडियस जो बढ़ रही है वो कितना तेज़ी से बढ़ रही है, दूरी आगे बढ़ते वक्त कैसे बढ़ रही है। तो tan थीटा जो होगा, जो उस लाइन का स्लोप कर सकते हैं, tan थीटा एम लिखा, B tan theta perpendicular upon base, B minus A minus upon L हो गया, ठीक है। To calculate the resistance of conductor, एक छोटा सा एलिमेंट लेंगे जिसका रेडियस आर है, जो कि लेफ्ट एंड से एक्स दूरी पे है, और जो डिस्क है, जो एलिमेंट है डिस्क जिसका Resistance डी आर है, उसकी मोटाई है डी एक्स और वो लेफ्ट एंड से एक्स दूरी पे है। तो जो आर होगा, वो आर जो उसका रेडियस होगा वो ए प्लस जो और एक्स्ट्रा हाइट ऊंची हुई है वो है, तो वो एम एक्स हो जाएगा। तो उसका जो डिस्क है जिसको हम कंडक्टर का एक छोटा सा एलिमेंट कहेंगे, वो एरिया उसका cross-section हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। डिस्क का वो छोटा सा पार्ट जिसका Resistance को डी आर कहेंगे हम, तो उसका Resistance डी आर बराबर होगा, एक सिंपल फार्मूला Resistance बराबर रो एल बाई ए होता है। तो Resistance जो डी आर हो गया उसका रो मोटाई है डी एक्स, मोटाई का मतलब उसकी लेंथ मानेंगे, area of cross section A है, और ए की वैल्यू पाई आर स्क्वायर है और आर की value A plus M X. Hence जो टोटल Resistance होगा आर पूरे कंडक्टर का जो होगा, इंटीग्रेट करके निकालना है हमें, तो आर बराबर integration of D R rho D X upon pi A plus M X.
whole square. Limit लेनी पड़ेगी क्योंकि आपको बताना होगा कि आप इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक कर रहे हैं। आपको बताना होगा कि जो Resistance आप ले रहे हैं वो कितने पोर्शन का लेके जोड़ रहे हैं। तो जीरो से एल इंटीग्रेशन जो लिमिट होगी, मतलब x की वैल्यू जिसके विद रिस्पेक्ट टू आप इंटीग्रेशन कर रहे हैं, जीरो से एल। तो rho d x pi A m x square, rho pi d x A. अब इसमें थोड़ा सा हमें सीखना होगा कि इसका इंटीग्रेशन कैसे करना है। इंटीग्रेशन के लिए देखिए हम अलग से बता दे रहे हैं। नाउ टू इंटीग्रेट, इंटीग्रेशन जो है थोड़ा सा अलग से सीख लिया जाए। ये सिंपली जो अपॉन में ए प्लस एम एक्स है ना, उसको कुछ टी मान लेते हैं। तो ए प्लस एम एक्स बराबर टी। अब इसको हम डिफ्रेंशिएट कर दें, d t by d x बराबर हो जाएगा, ए तो कांस्टेंट जीरो हो जाएगा, एम बचेगा और डी एक्स बराबर होगा, डी एक्स जो होगा वो होगा d t by d x बराबर d t by m, d t by m हो जाएगा। अब यहाँ पे रख लें, डी एक्स को डी टी बाई एम लिख लें, अपॉन ये जो इसको टी माना तो टी स्क्वायर हो गया, एम कॉन, इसमें एम कांस्टेंट है बाहर आ गया, ठीक है, और ये टी को इंटीग्रेट कर देंगे तो ये आ जाएगा minus one by m one by t. अब टी की वैल्यू चाहे तो लिख लीजिए, a x sorry m t की वैल्यू रखिए ए प्लस एम एक्स। अब ये जो इंटीग्रेशन हो गया है तो हम लिमिट भी चूँकि लेना है जीरो से एल वाला, तो लिमिट है जीरो से L d x upon a plus m x whole square, इसका इंटीग्रेशन हो गया है minus one upon m a plus m x zero to L. अब सारी वैल्यूज पुट कर दें, ठीक है। वैल्यू पुट करेंगे, पहले रखेंगे एक्स की वैल्यू एल, फिर माइनस में रख के जीरो भी रखना होगा।
तो minus one by M bracket में one upon A plus M L minus one by A solve करते हैं। माइनस वन बाई एम इधर हो गया और A plus M L, M के वैल्यू यहाँ पुट कर दिया हमने, हाँ एम के वैल्यू पुट कर ताकि एल एल कट जाए, देखिए, और ए ए भी कट जाएगा तो वन बाई बी बचेगा, one by M one upon B minus one by A, minus चाहे तो हटा अंदर डाल दें तो one by M one upon A minus one upon B, तो L upon B minus A, M की वैल्यू पुट कर दिया हमने और ये बी माइनस है, देखिए बी माइनस ए कैंसिल हो जाएगा तो ये एल अपॉन ए बी हो जाएगा, तो ये इंटीग्रेशन हो गया हमारा। अब चूँकि Resistance आर जो है वो है, जो आर Resistance है rho by pi zero to L, ये था शुरू में एकदम इंटीग्रेशन जब नहीं कर पा रहे थे उस टाइम, अब हमने इंटीग्रेशन कर दिया है तो रो बाई पाई और जो इंटीग्रेशन की वैल्यू है एल अपॉन ए बी, तो rho L by pi A B, तो ये इसका आंसर हो गया। Thank you.